दोस्तों, अगर आप लोगों का लंबी अवधि में इन्वेस्टमेंट का नज़रिया है तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोगों को 15 मिड कैप के ऐसे स्टॉक्स बताने वाला हूं जिनको सिर्फ 15 साल के लिए अगर आप होल्ड कर लेते हैं तो ये सभी स्टॉक्स आपको 50 टाइम से ज़्यादा के रिटर्न डिलीवर करने का दमखम रखते हैं। इनमें कुछ कंपनीज ऐसी भी हैं जो यहाँ आपको 100x तक के भी रिटर्न दे सकती है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा डिमांडेबल सेक्टर से ये कंपनीज बिलोंग करती हैं। ये सभी कंपनीज मिड कैप सेगमेंट की हैं और मिड कैप सेगमेंट के जब भी एक्सपेंशन होते हैं तो आप लोगों को पता है बहुत ही रैपिड ग्रोथ हमको देखने को मिलती है। यानी कि मिड कैप जब लार्ज कैप बनता है तो ऑटोमेटिकली उस कंपनी में ही नहीं, कंपनी के स्टॉक में भी एक ज़बरदस्त बूम हम लोगों को देखने को मिलता है। तो कौन-कौन से स्टॉक रहने वाले हैं चलिए जानते हैं। फर्स्ट कंपनी यहाँ पर रहने वाली है ऊनो मिंडा। ये अपने आप में एक बहुत ही शानदार कंपनी है एंड लॉन्ग टर्म के हिसाब से आज के समय पे भी आप इसमें खरीदारी करें तो यहाँ आपको बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि फ्यूचर में इस कंपनी के ऑलरेडी काफ़ी बड़े-बड़े प्लान्स हैं जिसके लिए ये काम करने वाली है और ये अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त बूम करेगा। सेकंड रहने वाला है कोफोर्ज। कोफोर्ज अपने आप में एक बहुत ही नामी कंपनी है, दिग्गज कंपनी है और आप लोगों को पता है टेक्नोलॉजी फ्यूचर में बहुत ज़्यादा हम यूज़ करने वाले हैं। पिछले 10 सालों में हम कहाँ थे और आज कहाँ हम पहुँच चुके हैं टेक्नोलॉजी को यूज़ करके, तो उससे ही आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आने वाले 10 से 15 साल जो टेक्नोलॉजी के रहने वाले हैं वो कितने ज़बरदस्त होंगे। तो कोफोर्ज में भी आप लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तीसरी कंपनी की मैं बात करूं तो वो रहने वाला है Supreme Industries, one of the biggest multibagger stock. अगर आप इसकी प्रीवियस हिस्ट्री जाके देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा मैंने बिगेस्ट multibagger स्टॉक क्यों बोला है। अपने आप में इतना दमखम रखती है ये कंपनी, अकेला आप 15 साल के लिए होल्ड कर लो आपको 50 नहीं 100 गुना के भी रिटर्न बड़े आराम से दे सकती है। फोर्थ कंपनी यहाँ पर रहने वाली है एस्कॉर्ट्स। एस्कॉर्ट्स भाई जब से स्प्लिट हुआ है रुक नहीं रहा है, फिर से भागे जा रहा है। एक समय पे बहुत बड़ी वैल्यूएशन पे स्टॉक था, कंपनी ने स्टॉक स्प्लिट किया और उसके बाद वापस ये स्टॉक अभी अपनी स्टॉक स्प्लिट के प्राइस से डबल हो चुका है। यानी ये एक अच्छे स्टॉक की पहचान है और ये भी जिस सेगमेंट पे काम करता है वो सेगमेंट फ्यूचर में बहुत ही ज़्यादा डिमांडेबल रहने वाला है। तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आपका विजन है तो बिल्कुल इस स्टॉक में आप खरीदारी करके छोड़ सकते हैं। फिफ्थ कंपनी की अगर हम बात करें तो वो रहने वाला है दीपक नाइट्राइट। ये भी केमिकल सेगमेंट का एक ज़बरदस्त दिग्गज राजा स्टॉक है और अगर आपका लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट का प्लान है तो भाई मैं दो ही केमिकल इंडस्ट्री के स्टॉक्स रिकमेंड करता हूं। पहला दीपक नाइट्राइट और इसका अल्टरनेट अगर किसी को दीपक नाइट्राइट थोड़ा बड़ा लगता है तो आरती इंडस्ट्रीज। इन दोनों में से कोई भी स्टॉक अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखते हैं तो ये दोनों कंपनीज ही फंडामेंटली इतनी ज़बरदस्त हैं कि 10 से 15 साल में 50 गुना के रिटर्न्स ये बड़े आराम से बनाकर आप लोगों को दे सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी जो हमारी रहने वाली है सिक्स्थ कंपनी, वो रहेगी डिक्सन टेक्नोलॉजी। ये भी भाई साहब ज़बरदस्त कंपनी है, हालांकि मार्केट में इसका हाल ही में कंपटीशन आया है, बट अगर कंपटीशन की ही बात करें फिर भी ये ज़बरदस्त कंपटीशन के साथ अच्छी खासी तेज़ी बनाता हुआ नजर आ रहा है। यानी कि पीयर कॉम्पिटिटर भी आउट परफॉर्म कर रहा है तो जो मेन कंपनी है वो भी आउट परफॉर्म करती हुई हमको देखने को मिलती है। और डिक्सन टेक्नोलॉजी भी एक ऐसा स्टॉक है, अगर आप इसको 15 साल के लिए होल्ड कर लो तो मैं गारंटी ले सकता हूँ कम से कम 30 से 50 गुना के रिटर्न्स ये भी बनाकर देने का दमखम रखता है। अब बात करें अगर हम सेवन्थ कंपनी की जो रहने वाली है हमारी अतुल। अतुल भी अगर आप देखोगे तो बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है और पिछले पाँच साल का ट्रैक निकाल के देखो, पिछले दस साल का ट्रैक निकाल के देखो, आपको समझ में आ जाएगा ये कंपनी भी कितना दमखम रखती है। इसके अंदर इतना पोटेंशियल है अभी भी कि यहाँ से 30-40 गुना के रिटर्न ये लंबी अवधि में बड़े आराम से बनाकर दे सकता है। नेक्स्ट एट्थ कंपनी हमारी रहने वाली है लॉरस लैब। एक अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक है, लास्ट टाइम भी मैंने इसको रिकमेंड किया था। अभी भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि ये स्टॉक जब भागना स्टार्ट करेगा, I am pretty sure कि ये आने वाले एक से डेढ़ साल के अंदर ही मिनिमम आपका पैसा डबल कर देगा। और लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो जो भी कंपनीज हैं वो सभी आपको आउट परफॉर्म करके देने वाली हैं। और लॉरस लैब नाम से पता चलता है लेबोरेटरी के सेगमेंट का स्टॉक है और इस सेगमेंट में भी कभी ऐसा नहीं होने वाला कि कभी दिक्कतें आए। इवन वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन भी हो जाए, अभी जैसे कोरोना हुआ था, कोरोना काल में भी आपने देखा होगा हॉस्पिटल, लेबोरेटरीज, इस सेगमेंट के जो स्टॉक थे, फार्मा सेक्टर के जो स्टॉक थे, क्या ज़बरदस्त बूम करते हुए नजर आ रहे थे। नेक्स्ट जो हमारा स्टॉक रहने वाला है वो रहने वाला है टनला। टनला भी अपने आप में एक बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है। अभी इसकी डिमांड अगर हम देखें तो बढ़नी स्टार्ट हो चुकी है। टनला को अगर आपने अभी तक नहीं खरीदा, लॉन्ग टर्म के पोर्टफोलियो में इस स्टॉक को जरूर ऐड कर लेना, क्योंकि भाई ये स्टॉक जब निकल के भागना चालू हो जाएगा ना, फिर ये रुकने वाला स्टॉक नहीं है। ऑलरेडी काफ़ी स्ट्रगल कर चुका है, काफ़ी ज़्यादा रेंज बाउंड हो चुका है। अब समय आ चुका है जब ये ब्रेकआउट लेने की तैयारी कर रहा है। तो टनला में आपको अगर लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट के लिए जाना है तो बिल्कुल आप इस स्टॉक को भी अपने रडार पर रखिए और डिप में जहाँ पे भी मिले ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर टेंथ कंपनी की मैं बात करूँ तो वो रहने वाला है आई ई एक्स। ये स्टॉक भी जब से कंपनी ने बोनस इशू किया उसके बाद से परफॉर्मिंग है और बहुत लंबा टाइम हो गया एक रेंज में चलता है 130 से 150 रुपए के बीच में, ना 130 से नीचे निकल पाता है और ना ही ये 150 155 से ऊपर जा पाता है। तो अगर आपका विजन लॉन्ग टर्म का है तो अभी मौका है इन्वेस्टमेंट का, जरूर इन्वेस्ट करना। ये भी लंबी अवधि में मैं श्योरिटी लेता हूँ, बड़े आराम से पाँच साल के अंदर ही आपको पाँच गुना से ज़्यादा के रिटर्न बना के दे देगा, क्योंकि पिछले एक डेढ़ साल से ये रेंज बाउंड है। जैसे ही रेंज ब्रेक होगी ये स्टॉक कम से कम कम से कम तीस चालीस परसेंट का बुल रन एक बार में आपको देने वाला है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कंपनी की तो वो रहने वाला है नॉर्टन। नॉर्टन भी अपने आप में एक बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है, बट ये भी काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड स्टॉक है और अभी ये बहुत ही सस्ती वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। अगर लॉन्ग टर्म का प्लान है तो ज़रूर नॉर्टन जैसे स्टॉक में भी हम इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी की डिमांड बढ़ेगी वैसे वैसे भाई इनका बिजनेस भी बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा।
इससे पता चलता है कि अगर हम टेक के ऊपर ही सिर्फ फोकस करें ना, तो टेक से रिलेटेड बहुत सारी कंपनीज है जो सिर्फ एक सेगमेंट पे नहीं, अलग अलग सेगमेंट पे भी काम करती हैं, टेक से कनेक्टेड है, वो भी हमको रिटर्न्स बनाकर दे सकती हैं। नेक्स्ट हमारा स्टॉक जो रहने वाला है वो रहेगा Crompton Greaves. Crompton Greaves twelfth number पे यहाँ पर हमने रखा और ये स्टॉक वही अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है। पिछले तीन चार सालों से देखो तो स्टॉक ज़बरदस्त पैसा बनाकर दे रहा है और जिन लोगों ने इस स्टॉक में बहुत पहले इन्वेस्टमेंट किया था, आज के समय पे उनकी इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी टेन टाइम से ज़्यादा हो चुकी है। तो ये लॉन्ग टर्म पिक में इसलिए मैंने पिक किया है क्योंकि ये भी जिस सेगमेंट पे कंपनी काम करती है वो सेगमेंट ऐसा है, फ्यूचर में एक्सपेंशन बहुत होने वाला है और इसकी डिमांड भी कभी ख़त्म नहीं होने वाली। नेक्स्ट थर्टीन्थ स्टॉक जो हमारा रहने वाला वो रहेगा एस के एफ। इस स्टॉक को शायद बहुत ही कम लोग जानते होंगे, बट इस स्टॉक में भी इतना पोटेंशियल है, इतना पोटेंशियल है, अगर आपने दस साल के लिए भी होल्ड कर लिया तो ये बड़े आराम से बीस से तीस गुना के रिटर्न बनाकर दे सकता है। फंडामेंटली बहुत ज़बरदस्त कंपनी है और अगर रिटेलर्स की प्रेजेंस की मैं बात करूं, बहुत कम प्रेजेंस रिटेलर्स की देखने को मिलती है, क्योंकि रिटेलर्स को चाहिए होते हैं वो स्टॉक जो सस्ते हैं। बट एक्चुअल में अगर आप इन्वेस्ट करने का प्लान करो तो उन स्टॉक्स में करो जो अपने बावन वीक हाई से करेक्ट कर चुके, बट कंपनीज फंडामेंटली बहुत अच्छी हैं, वो नहीं जो पाँच रुपये दस रुपये बीस रुपये वाले स्टॉक है, क्योंकि वो आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं देंगे। प्रॉफिट मिड कैप वाले या लार्ज कैप वाले स्टॉक से आपको ज़बरदस्त बना कर देते हैं। फोर्टीन कंपनी की मैं बात करूं तो ये रहने वाला है सिंजिन। सिंजिन भाई अपने आप में बहुत ही शानदार कंपनी, इसको भी मैंने पहले एक बार रिकमेंड किया था और उसके बाद स्टॉक ने क्या ज़बरदस्त रैली दिखाई। अब हालांकि हम देखें तो फ़िलहाल थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिल रहा है, यही एक मौका होता है जहां पर हमको ख़रीदारी करनी है। अगर आज के समय पे भी खरीद के छोड़ दिया लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस स्टॉक में भी ज़बरदस्त पोटेंशियल है, फ्यूचर में बहुत शानदार पैसा बनाकर ये भी आपको देने वाला है। लास्ट कंपनी की मैं बात करूं तो वो रहेगा रिलैक्सो। रिलैक्सो अपने आप में बहुत ही जानदार कंपनी है। रिलैक्सो का कॉम्पिटिटर अगर आप देखोगे तो मिर्जा इंटरनेशनल है। उसके अलावा एक और ब्रांड आपको देखने को मिलेगा, मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि काफ़ी बार मैंने पहले नाम लिया तो एक दो वीडियो में कॉपीराइट का इशू हो गया था। बट रिलैक्सो अपने आप में इतनी शानदार कंपनी है ना, अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए इसको ऐड कर लिया, क्योंकि ये स्टॉक भी बहुत करेक्ट कर चुका है, अभी मौका दे रहा है खरीदने का, अगर अभी खरीद लिया तो खरीद लिया, फिर निकल जाएगा। फिर आप पकड़ने की सोचोगे तो उस समय पकड़ने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अगर कोई स्टॉक सौ रुपये पे चल रहा है, सौ रुपये पे नहीं खरीदा, वो दो सौ चला गया, तो फिर वो दो सौ पे खरीदने का कोई लॉजिक नहीं है ना कि वहाँ से अगर वो बीस परसेंट पच्चीस परसेंट करेक्ट कर भी गया तब भी जिसने सौ में खरीदा है वो तो प्रॉफिट में है, बट जो दो सौ में खरीदेगा उसको तो लॉस दिखेगा। इसलिए अभी खरीदने का मौका है, इवन रिलैक्सो नहीं, इन सभी पंद्रह कंपनीज में, क्योंकि बाद में जब ये भाग जाएंगी तो फिर आपको यही लगेगा कि काश मैंने पहले खरीद लिया होता। तो ये थे पंद्रह स्टॉक्स जो मिड कैप के हैं, हाई फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स हैं और फ्यूचर में बहुत ज़बरदस्त पैसा आपको बनाकर देने का दमखम रखते हैं। फिलहाल इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इसी तरीके की मिड कैप की अगर आपको और वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं जल्द से जल्द पार्ट टू बनाने की भी पूरी कोशिश करूंगा।